श्रीनगर में मोहरम के जुलूस को रोखने के लिए पुलिस ने पाबंद्या आयात की श्रीनगर के जाल डगर, बाटमलू, डलगेट और लाल चौक में पूली तरह से पाबंद्या आयात की गई थी इसके साथ ही श्रीनगर में इंटरनेट ख़दमाद भी मौतल कर दी गई ह पुलिस ने कल ही वाज़े क्या था कि किसी को आज मोहरम के जुलूस निकालने के इजाज़त नहीं दी जाएगी इसलिए जुलूस निकालने वाले लोगों को जगह जगह पर रोका जा रहा है और इस दोरान सिर्फ एसेंशल सर्वेसिस को ही इजाज़त दी जा रही है जो गाडियों की आवजाई हैं वो बेहत कम आपको नजर आ रही हैं और जो स्कूरिटी के अहलिकार हैं वो यहां पे ताइनात किये गए थे सुबह से ही और कल ही श्री नगर पुलीस ने जिस तरीके से कहा था कि आज वो किसी भी मोहरम के जुलूस को निकलने की अजाज़ नहीं दी जाएगी श्री नगर के गुरू बाजार लाल बाजार और जाल डगर इलाके से आज जुलूस निकलने वाले थे लेकिन प्रिशासन ने पहले ही सतरकता के साथ जो हैं ताइनात अपनी स्कूरिटी अहलिकार हर जगे पे किये और इस बीच जो इंटरनेट सेवा है उसको भी एहतियातन तोर पर फिलहाल जो हैं बंद कर दिया गया है। और श्री नगर के दूसरे इलाकों में भी इसी तरह की इस्तिती आज रही आम लोगों पर रिस्टिक्शनस रहे किसी को इजाज़त नहीं दी गई कि वो ज्यादा मुवमेंट करे और इस इलाके में पिछले साल भी हमने देखा था आज़ादारों के बड़े जुलूस यहा किसी को भी आज यहां पर जुलूस निकलने की इजाज़त जो हैं वो नहीं दी गई अधर श्रीनगर के बाटवालों इलाके में आज भी कुछ लोगों ने जुलूस निकलने की कोशिश की लेकिन पुलिस ने उन्हें गरफतार किया है अज़ादारों ने हुसेन या हुसेन के नारे लगा कर जुलूस निकालने की कोशिश की लेकिन कई नौजवान को इस दौरान घरफतार कर लिया गया जुलूस निकालने की कोशिश की लेकिन इस भी जो मुकश्मीर पुलीस के अहलिकार आप देख सकते हैं कि इस तरीके से जो यहां पे आज़ादार आप जुलूस निकालने की फिराक में थे उनको गिरिफतार किया और श्रीनगर के जो दूसरे इलाके हैं वहां पे भी कोशिश की हैं एक बार आपको फिर से दिखाएंगे किस तरीके से जमो कश्मीर पुलीस जो हैं यहां जो अज़ादार आप जुरूस निकालने की कोशिश की जा रही थी इन लोगों के दौरा लेकिन इनको पुलीस ने भी लगातार जो पाबंदिया हैं वो पुलीस की तरफ से लगा दी गई हैं और कई लोगों को जुनों ने जलूस निकालने की कोशिश की उनको आज गिरिफतार किया गया कैमरे मेरे श्रब के साथ फारुक वानी जे मीडिया शिर्नगर